BA third year students home science और M A M S C food and nutrition third semester students, आप दोनों के लिए ये कॉमन टॉपिक है कि ICMR Indian Council of Medical Research recommended dietary intake of a pregnant lady, ये 2010 का आरडीए है जिसको Pregnant लेडी के लिए ICMR ने सजेस्ट किया है। इसमें जो टेबल दिखाई दे रही है उसमें फर्स्ट कॉलम में न्यूट्रिएंट्स हैं, सेकंड कॉलम में नॉर्मल एडल्ट वुमेन है and third column pregnant women for second and third trimester of pregnancy. मैंने प्रेगनेंसी में बताया था कि प्रेगनेंसी को तीन पार्ट्स में बांटा गया है, first trimester, second trimester and third trimester. First first trimester जो होता है वो कॉन्सेप्शन से स्टार्ट होता है और थ्री मंथ तक होता है। Three month to six month तक second trimester and six to nine months तक, यानी जब तक डिलीवरी नहीं होती तब तक थर्ड ट्राइमेस्टर माना जाता है। तो जो न्यूट्रिएंट्स इंक्रीज़ करते हैं वो सेकेंड एंड थर्ड ट्राइमेस्टर में इंक्रीज़ होते हैं। जैसे फर्स्ट न्यूट्रिएंट है एनर्जी। एनर्जी को किलो कैलोरीज में मेज़र करते हैं, K capital and C A L small. आप हमेशा यूनिट्स को ज़रूर लिखेंगे और हर जगह यूनिट ज़रूर लिखी जानी चाहिए कि कौन सी न्यूट्रिएंट को किसमें मेज़र किया जाता है। तो जो एनर्जी होती है, ऊर्जा, उसे किलो कैलोरीज में मेजर करते हैं। इसे जो लेडी है उसे तीन पार्ट्स में बांटा गया, sedentary worker, moderate worker and heavy worker. Sedentary worker वो होते हैं जो कि बहुत सिंपल साधारण सा कार्य करते हैं, जैसे घर के कार्यों को करें तो यदि कोई लेडी केवल घर के कार्य करती है तो वो सेडेंट्री वर्कर है। मॉडरेट वर्कर वो है जो कि घर के भी कार्य कर रही है और बाहर भी कार्य कर रही है। और हैवी वर्कर वो है जो कहीं बिल्डिंग बन रही है दस मंजिला और ऊपर नीचे करके दस बार बीस बार जो है पूरे दिन में ईंटा गारा सब कुछ लेकर चढ़ रही है और उतर रही है, यानी पूरे दिन बहुत हैवी वर्क करती है। तो जो सेडेंट्री वर्कर होते हैं उनको ICMR normal adult women के लिए सजेस्ट कर रहा है कि इनको पर डे 1900 किलो कैलोरीज लेना चाहिए। मॉडरेट जो वर्कर हों लेडीज़, उनको 2230 किलो कैलोरीज की आवश्यकता होती है और जो हैवी वर्कर हैं उन्हें 2350 किलो कैलोरीज की आवश्यकता होती है, सॉरी 2850 किलो कैलोरीज की आवश्यकता होती है। यानी जिस तरीके से वर्क बढ़ता जा रहा है, कैलोरीज की प्रतिदिन की आवश्यकता बढ़ रही है।
और इन तीनों में से जिस भी प्रकार की Pregnant लेडी, जिस भी कैटेगरी की लेडी Pregnant होगी तो उसे प्रतिदिन plus three fifty kilo calories second और थर्ड ट्राइमेस्टर में प्रतिदिन एक्स्ट्रा लेनी चाहिए। यानी आपको समझ में आ जाए कि सेडेंट्री वर्कर, फॉर एग्जांपल कोई सेडेंट्री वर्कर लेडी है जो कि 1900 किलो कैलोरीज ICMR उसे सजेस्ट कर रहा है पर डे लेना चाहिए। अगर वो Pregnant है और सेकेंड और थर्ड ट्राइमेस्टर में है, यानी तीन महीने के बाद की प्रेगनेंसी है, तो उसे प्रतिदिन 1900 प्लस 350 किलो कैलोरीज ऐड करके लेना चाहिए। इसी तरह बाईस सौ तीस प्लस 350 किलो कैलोरीज। अगर हैवी वर्कर है तो 2850 plus 350 kilo calories per day के हिसाब से जोड़कर लेनी चाहिए। यानी कैलोरीज की जो रिक्वायरमेंट है वो लगातार अकॉर्डिंग टू वर्क बढ़ रही है। प्रोटीन नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है प्रोटीन, जिसे हम ग्राम में मेज़र करते हैं। 55 यानी 55 ग्राम्स एक एडल्ट वुमेन को प्रोटीन हमारे इंडियंस के लिए कहा जाता है कि 1 ग्राम पर केजी बॉडी वेट, 55 ग्राम आइडियल वेट माना गया है एक एडल्ट वुमेन का। लेकिन यदि वो सेकेंड और थर्ड ट्राइमेस्टर की प्रेगनेंसी में है तो उसे total 82.2 grams protein per day के हिसाब से लेना चाहिए। विजुअल फैट, ये प्रोटीन हाई बायोलॉजिकल वैल्यू वाली प्रोटीन होनी चाहिए और वेजिटेरियन एंड नॉन वेजिटेरियन दोनों टाइप की प्रोटीन हो सकती है। जो नेक्स्ट न्यूट्रिएंट है वो है विजुअल फैट, जिसे हम ग्राम में मेज़र करते हैं। विजुअल फैट वो होता है जिसे हम अपनी आईज से देख सकते हैं। तो यही है sedentary worker, moderate worker and heavy worker. जो ये तीन कैटेगरी मैंने बताई वही ये तीनों कैटेगरीज हैं। अगर विमेन सेडेंट्री टाइप की वर्कर है तो 20 ग्राम्स पर डे के हिसाब से फैट लेना है, मॉडरेट है तो 25 ग्राम और हैवी वर्कर है तो 30 ग्राम्स। और अगर इन तीनों में कोई भी कैटेगरी की Pregnant हो जाती है लेडी तो उसे total per day 30 grams fat लेना चाहिए। इससे ज़्यादा फैट नहीं लेना चाहिए, नहीं तो फैट का डिपॉजिशन हो जाता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है कैल्शियम। कैल्शियम को मिलीग्राम में मेजर करते हैं। 600 मिलीग्राम नॉर्मल एडल्ट विमेन के लिए, लेकिन अगर किसी भी टाइप की लेडी Pregnant हो जाए तो उससे टोटल 1200 मिलीग्राम पर डे के हिसाब से कैल्शियम लेना चाहिए।
आयरन आयरन मिलीग्राम में मेज़र किया जाता है। नॉर्मल लेडी को 21 मिलीग्राम और Pregnant लेडी को 35 मिलीग्राम पर डे के हिसाब से आयरन लेना चाहिए। मैंने कल भी आपको लेक्चर में बताया था कि ब्लड के प्रोफाइल में चेंज होते हैं, 30 परसेंट ब्लड प्रोफाइल चेंज हो जाता है और आरबीसी काउंट फिर भी नहीं बढ़ पाता। तो हीमोग्लोबिन का परसेंटेज बढ़ाने के लिए और एनीमिया की स्टेज ना आने पाए इसके लिए 30 मिलीग्राम पर डे के हिसाब से आयरन एक Pregnant लेडी को डाइट के थ्रू और सप्लीमेंट फॉर्म में निश्चित रूप से लेना चाहिए। विटामिन ए, विटामिन ए को बहुत ही मिली माइक्रॉन यानी म्यूजी में ये लिखा गया है म्यूजी, म्यूजी इस तरह से लिखते हैं यानी यू और उसमें डंडा हो, इसको कहते हैं म्यूजी। विटामिन ए दो फॉर्म में पाया जाता है, एक रेटिनॉल और एक बीटा कैरोटीन। रेटिनॉल फॉर्म में 600 म्यूजी पर डे के हिसाब से एक नॉर्मल लेडी को लेना चाहिए और लेडी यदि किसी भी टाइप की लेडी Pregnant हो तो 800 म्यूजी पर डे के हिसाब से। बीटा कैरोटीन 1400 म्यूजी पर डे के हिसाब से बीटा कैरोटीन लेना चाहिए, ये बीटा कैरोटीन लिखा है। और 6400 Pregnant लेडी को लेना चाहिए। आप देख रहे हैं क्वांटिटी बहुत तेज़ी के साथ बढ़ी है। मैंने अभी भी कहा था कि जो शेयर होता है न्यूट्रिएंट्स का उसमें विटामिन ए बहुत इम्पॉर्टेंट है और कम्प्लीटली मदर एंड फीटस को लेना चाहिए। थायमिन, थायमिन मिलीग्राम में यानी ये बी कॉम्प्लेक्स है थायमिन जिसे हम बी वन कहते हैं, मिलीग्राम में मेज़र करते हैं। ये अकॉर्डिंग टू वर्क इसकी आवश्यकता होती है और मिली माइक्रॉन्स में इनकी आवश्यकता होती है। Sedentary worker, moderate worker and heavy worker. ICMR suggest करता है अगर सेडेंट्री वर्कर टाइप की Pregnant लेडी है तो केवल वन मिलीग्राम और मॉडरेट है तो 1.1 मिलीग्राम और हैवी वर्कर है तो 1.4 मिलीग्राम। और अगर Pregnant हो जाती हैं इन तीनों में से किसी भी टाइप की लेडी तो उन्हें प्लस जीरो पॉइंट टू यानी one point zero plus zero point two, one point one plus zero point two, one point four plus zero point two. जिस तरह मैंने plus three hundred three fifty kilo calories को ऐड करना बताया उसी तरह आप थायमिन यानी बी वन में भी करेंगे। नेक्स्ट जो न्यूट्रिएंट है वो है राइबोफ्लेविन, जिसे हम मिलीग्राम में ही मेज़र करते हैं। इसे भी ICMR अकॉर्डिंग टू वर्क बता रहा है कि sedentary worker, moderate worker and heavy worker. Sedentary worker को 1.1 milligram, moderate worker 1.3 milligram and heavy worker 1.7 milligram. और इन तीनों टाइप में से किसी भी तरह की Pregnant लेडी अगर लेडी Pregnant होती है तो प्लस जीरो पॉइंट थ्री।
यानी 1.1 plus 0.3, 1.3 plus 0.3, 1.7 plus 0.3। I think मुझे स्टूडेंट्स आपको समझ में आ गया होगा कि हमें न्यूट्रिएंट्स, हमें राइबोफ्लेविन को कैसे ऐड करना है। नेक्स्ट न्यूट्रिएंट है नियासिन। नियासिन को मेज़र करते हैं म्यूजी में, मिली माइक्रॉन्स में इसकी भी आवश्यकता होती है। Sedentary worker, moderate worker and heavy worker. ये I C M R suggest कर रहा है अगर सेडेंट्री टाइप की वर्कर है लेडी एडल्ट वुमेन तो उसे twelve mUg, fourteen mUg and sixteen mUg, ये ये तीनों प्रकार के किसी भी टाइप की लेडी Pregnant हो जाती है तो प्लस प्रेगनेंसी के दौरान सेकेंड एंड थर्ड ट्राइमेस्टर में उसे प्लस टू म्यूजी नियासिन ज़्यादा लेना चाहिए। ट्वेल्व प्लस टू यानी फोर्टीन, फोर्टीन प्लस टू यानी सिक्सटीन, सिक्सटीन प्लस टू यानी एटीन म्यूजी नियासिन की आवश्यकता सेकेंड एंड थर्ड ट्राइमेस्टर में होती है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो न्यूट्रिएंट है वो है पायराडॉक्सिन। पायराडॉक्सिन मिलीग्राम में आवश्यक होता है। ICMR ने सजेस्ट किया है कि 2 मिलीग्राम नॉर्मल एडल्ट लेडी को पैराडॉक्सिन लेना चाहिए, लेकिन लेडी यदि Pregnant हो जाए तो 2.5 मिलीग्राम उसके लिए सफिशिएंट होता है। एस्कॉर्बिक एसिड यानी विटामिन सी, 40 मिलीग्राम विटामिन सी एक नॉर्मल लेडी को आवश्यक है और प्रेगनेंसी हो तो 60 मिलीग्राम यानी प्लस 20 मिलीग्राम ऐड हो रहा है। विटामिन सी बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, इससे जो एनीमिया की स्टेज है वो कंट्रोल होती है। तो विटामिन सी प्रतिदिन एक गर्भवती महिला को अतिरिक्त मात्रा में लेने का ICMR suggestion दे रहा है, जिसे हम डाइट एंड सप्लीमेंट फॉर्म में कंप्लीट कर सकते हैं। आयरन फॉलेट, आयरन जो डाइटरी फॉलेट हैं, एक डाइटरी फॉलेट होते हैं जो कि डाइट के थ्रू ही फॉलेट मिलते हैं, जिन्हें म्यूजी में मेज़र करते हैं। तो ICMR ने सजेस्ट किया है कि 200 म्यूजी एक नॉर्मल एडल्ट वुमेन को लेना चाहिए और अगर प्रेगनेंसी हो जाए तो 500 म्यूजी डाइटरी फॉलेट्स की आवश्यकता होती है। ये भी एनीमिया की स्टेज को कंट्रोल करने के लिए प्लस 300 यानी एक्स्ट्रा 300 म्यूजी डाइटरी फॉलेट्स गर्भवती महिला को चाहिए। Vitamin B twelve is cyanocobalamin जो कि म्यूजी में ही मेज़र किया जाता है। ICMR के अकॉर्डिंग एक नॉर्मल एडल्ट वुमेन को केवल वन म्यूजी एडल्ट को लेना चाहिए विटामिन बी ट्वेल्व, बहुत कम मात्रा में।
लेकिन प्रेगनेंसी हो तो सिर्फ 1.2 mu G vitamin B twelve. Vitamin B twelve के कारण भी एक एनीमिया कंट्रोल होता है, इससे भी, इसकी कमी से भी एक एनीमिया होता है। यदि इतना पर डे उसको मिल जाए तो निश्चित रूप से वो एनीमिया की स्टेज भी कंट्रोल की जा सकती है। फिर आते हैं हम लोग मैग्नीशियम पे। मैग्नीशियम को मिलीग्राम में मेज़र करते हैं। 310 milligram magnesium normal adult lady को चाहिए, प्रेगनेंसी में भी उतनी ही क्वांटिटी में चाहिए, इसमें कोई भी बढ़ोतरी नहीं होती। जिंक, जिंक मिलीग्राम में मेज़र होता है और 10 मिलीग्राम नॉर्मल एडल्ट लेडी को चाहिए, जबकि Pregnant हो लेडी तो 12 मिलीग्राम जिंक की आवश्यकता होती है। ये बेटा पूरा I.C.M.R का ये डाइटरी इनटेक है, ये Recommended Dietary intake है for normal adult lady, for pregnant lady. ये मैंने दोनों को अलग-अलग टेबल में करके बताया ताकि आप समझ सकें कि कौन-कौन से न्यूट्रिएंट्स कितनी मात्रा में बढ़ रहे हैं।
वही ओके जो है कि पहला कतरी पे पल्ला लगी।
तो I think मेरे ख्याल से बच्चों आपको समझ में आ गया होगा।
पहल, पहला कतरी पे पल्ला लगी दूसरी कतरी पे ग्रिल लगी।
और यदि कोई किसी को भी इसमें क्वेरी हो, क्वेश्चन हो, तो आप चैट बॉक्स में भी कर सकते हैं और डायरेक्ट भी बात कर सकते हैं।
फिर फिर वही उसके बाद खूंटा एक पे आई फिर बाहर के एक पे डबल।
तो thank you बच्चों।
लाइन हम आते हैं अभी दस पंद्रह मिनट में बाकी तैयारी करो।
रिकॉर्डिंग
हम्म। मम्मा इतना बाहर का आवाज़ नहीं खींचता है।
नहीं खींचता तो अच्छी बात है।
हाँ इसीलिए हम बोल रहे हैं।
हो गया है।
हो गया तो ऑफ तो है। चल रहा है।